इकाई पाँच चिडिया घर की सैर ध्यान से सुनिये इस इकाई में चिडिया घर के कुछ जानवरों के बारे में बताया गया है कल गीता अपने दादाजी के साथ चिडिया घर गई थी उसने देखा कि शेर के पिंजरे के पास बहुत भीड थी शेर गर्जा तो सब डर कर पीछे हट गए सामने लोग लंगूर को मुंग फली और केले खिला रहे थे दादाजी ने कहा देखो वह लिखा है चिडिया घर के जानवरों को खाना देना बना है गीता बोल उठी दादाजी वह देखिये काले मुह का बंदर दादाजी हस पड़े और बोले बिटिया वह लंगूर है लंगूर का मुह काला होता है एक जगह गैंडा दिखाई दिया जिसकी नाग पर बड़ा सा सिंग था साथ वाले बाड़े में लंबी गर्दन वाला जिराफ धीरे धीरे टहल रहा था गीता दादाजी को किंचते हुए आगे ले गई वहां भालू दो पहरों पर खड़ा था एक तालाब में रंग विरंगी मचलियां और बथक तैर रही थी गीता ने दादाजी को दूसरी ओर इशारा करके दिखाते हुए कहा दादाजी दादाजी वह देखिए पत्थर चल रहा है दादाजी उसे समझाते हुए बोले बिटिया या कछुआ है जब इसे डर लगता है तो वह अपनी गर्दन और हाथ पैर अपने खोल में छिपा लेता है खोल इसका रक्षक है गीता दौड कर आगे गई एक बड़े तालाब में मगर तैर रहे थे जैसे ही मगर ने मूँ खोला गीता ने डर कर दादाजी का हाथ पकड़ लिया कुछ और आगे एक बड़ा सा पिंजरा था उसमें बहुत से चिड़िया थी गीता ने खुशी से ताली बजाई और कहा वह देखो हरियल तोता दादाजी ने कहा हाँ और उधर देखो वह सफेद वाला विदेशी काका कवा है इसे कातुआ कहते हैं गीता चहक कर बोली दादाजी कुछ चिड़िया तो हमारे घर के पास भी दिखाई देती है जैसे गोरईया पिछले साल पिकनिक पर हमने बाग में नाचता हुआ मोर भी देखा था दादाजी ने गीता को बताया कि सबसे बड़ा पक्षी शुतर मुर्ग होता है वह देखो शुतर मुर्ग पेड की चाया में खड़ा है चिड़िया घर में हाथी और उउट की सवारी भी कर सकते हैं सामने आइसक्रीम का एक थेला था दादाजी ने अपनी लकड़ी ठिकाई और गीता के लिए आइसक्रीम खरी दी अब तक दोनों ठक चुके थे वे चिड़िया घर के दरवाजे से बहार आए बस पकड़ी और अपने घर आ गए झाल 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 बहुत भीड थी सामने लोग लंगूर को मुंफली और केले खिला रहे थे देखो वह लिखा है चीडिया घर के जानवरों को खाना देना मना है दादा जी वह देखिये काले मुँग का बंदर बिटिया वह लंगूर है लंगूर का मुँग काला होता है एक जगह गेंडा दिखाई दिया जिसकी नाग पर बड़ा सा सींग था साथ वाले बाडे में लंबी गर्दन वाला जिराफ धीरे धीरे टहल रहा था गीता दादा जी को कीचते हुए आगे ले गई वहाँ भालू दो पैरो पर खड़ा था एक तालाब में रंग विरंगी मचलियां और बथक तैर रही थी दादा जी दादा जी वह देखिये पत्थर चल रहा है बिटिया या कचुआ है जब इसे डर लगता है तो वहाँ अपनी गर्दन और हाथ तैर अपने खोल में छिपा लेता है खोल इसका रक्षक है एक बड़े तालाब में मगर तैर रहे थे जैसे ही एक मगर ने मूँ खोला गीता ने डर कर दादा जी का हाथ पकड़ लिया कुछ और आगे एक बड़ा सा पिंजरा था उसमें बहुत सी चिडिया थी गीता ने खुशी से ताली बजाई वहाँ देखो हरियल तोता हाँ और उधर देखो वह सफेद वाला विदेशी काका कोआ है इससे कातुआ कहते है दादा जी कुछ चिडिया तो हमारे गर के पास भी दिखाई देती है जैसे गोरेया पिछले साल पिकनिक पर हमने पाग में नाचता हुआ मोर भी देखा था दादा जी ने गीता को बताया कि सबसे बड़ा पक्षी शुतुर मुर्ग होता है वह देखो शुतुर मुर्ग पेड की छाया में खड़ा है चिडिया घर में हाँखी और उट की सवारी भी कर सकते हैं सामने आइसक्रीम का एक फेला था दादा जी ने अपनी लकड़ी ठिकाई और गीता के लिए आइसक्रीम खरी दी अब तक दोनों ठक चुके थे वे चिडिया घर के दरवाजे से बहार आए बस पकड़ी और अपने घर आगाए विद्यार्थि मित्रो आज हम शब्दकोश के बारे में जानेंगे शब्दकोश में हिंदी वर्ण माला का क्रम स्वर अम अ आ ई ई उ उ रू ए ए ओ आउ के बाद व्यांजन क ख ग ग च च च ज ज ज त ठ ड ड ड अणा त त त थ द ध न प प भा बा भा मा य र र ल ह व श श स ह अब हम शब्द कोश के माध्यम से यह जानेंगे देखिए देखिए शब्द कोश में अम अ अ आ इ इ उ उ रू ए ए ओ अव देख सकते हैं जो पन्ने के उपरी हिस्से में हम देख सकते हैं इसके बाद उसी तरह पन्ने उल्टाएंगे तो क, ख, ग, घ, च से लेकर ह तक वर्ण आएंगे मानो, तुम्हें कवर्ण से शुरू होने वाले शब्द ढूनना है शब्द कोश में उनका क्रम इस प्रकार होगा देखिए पहले कम से शुरू होने वाले शब्द उसके बाद क से शुरू होने वाले शब्द आगे देखिए का से शुरू होने वाले शब्द, उसके बाद हस्व ई से शुरू होने वाले शब्द आपको मिलेंगे, इसके बाद दिर्ग ई वाले शब्द आएंगे, देखिए, बाद में हस्व उ और उसके बाद दिर्ग उ वाले शब्द देख सकेंगे, इसके बाद क्रवी वाले इसके बाद दो मात्रा वाले शब्द कई वाले शब्द देखो. आगे देखिए को वाले और इसके बाद कव वाले शब्द देख सकते हो. कव से आगे क्या वाले शब्द? क्रव वाले शब्द. अंतमे क और श से बने क्षव वाले शब्द आप देख सकते हैं. व्याकरण की द्रिस्टी से कोई शब्द संग्या, सर्वनाम, विशेशन, क्रिया, आदी भेदों में से किस भेद का है? इसकी सूजना आपको इन संकेताक्षरों से मिलेगी. यहाँ जो संकेताक्षर अथ्वा संक्षिप्त रूप प्रयुक्त हुए हैं, वे शब्द कोश में हम इस प्रकार देख सकते हैं. देखिए, यहाँ अंतर शब्द के पीछे पुलिंग का पू दर्शाया हुआ है. इसके आगे अंडी शब्द देखिए, वह स्त्रिलिंग दर्शाता है, इसलिए इसके पीछे स्त्री देख सकते हैं. एक और शब्द देखिए, अंदरूनी, अंदरूनी शब्द विशेशन दर्शाता है, इसलिए इसके पीछे वी दर्शाया है. इसी पन्ने पर एक शब्द देखिए लोप होना इसके पीछे सा लिखा है वह सर्वनाम दर्शाता है एक और शब्द देखिए अगाना इसके पीछे अ लिखा है वह अव्याई दर्शाता है इसी प्रकार यदी शब्द के पीछे की वी लिखा है तो क्रिया विशेशन समझे अम लिखा है तो इसका मतलब है वह शब्द अंग्रेजी शब्द है